Infobells.
एक बार की बात है, दो बहुत अच्छे दोस्त थे, एक आदमी और एक शेर। हाँ, एक आदमी और एक शेर। पर वो दोस्त कैसे बने, ये तो एक लंबी कहानी है। बहुत पहले वो शेर एक जंगल में रहता था। एक दिन जब वो जंगल में घूम रहा था, उसका पांव एक कांटे पर पड़ा। शेर जोर से चिल्लाया। उसे बहुत दर्द हो रहा था। उसने कांटा खुद ही निकालने की कोशिश की, लेकिन वो ये नहीं कर पाया। उसी वक्त ये आदमी वहां से गुजर रहा था। ये कैसी आवाज है? ऐसा लगता है कि कोई जानवर पीड़ा में है। वो उस आवाज को सुनते हुए गया और जहां वो शेर पड़ा था वहां पहुंचा। ओह, ये तो शेर है। पर उसे पीड़ा में देख आदमी को दुख हुआ, इसलिए उसने मदद करने की सोची। वो उसके पास गया और कांटा बाहर निकाला। शेर ने शुक्रिया के तौर पर उसे चाटा और बिना कोई नुकसान पहुंचाए वहां से चला गया। कुछ दिनों बाद कुछ डाकुओं ने जंगल पर आक्रमण किया और वहां के जानवरों को बंदी बना लिया। वो उन्हें कुश्ती का खेल खेलने के लिए गांव में ले गए। हम देखना चाहते हैं ये शेर किसी इंसान से कितना अच्छा लड़ सकता है। शक्तिशाली शेर उस आदमी पर आक्रमण करने को तैयार था, लेकिन वो रुक गया। ये वही आदमी था जिसने एक बार उसकी मदद की थी। वो शेर उसके पास गया और उसे प्यार से चाटा। उस आदमी ने भी प्यार से उसे सहलाया। ये देखकर डाकुओं को अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने तुरंत दोनों को आजाद कर दिया। उस दिन से वो आदमी और शेर सबसे अच्छे दोस्त बन गए।